हेलो एवरीवन, मैं हूं राकेश, स्वागत करता हूं एक और नए वीडियो में। दोस्तों, एक व्यूअर्स का मुझे कमेंट आया है, कमेंट बहुत ही मज़ेदार था, तो मैंने सोचा कि इसके ऊपर वीडियो बना दिया जाए। सबसे पहले मैं आप लोगों को कमेंट दिखाता हूं। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, 100 किलोवाट का Solar System के लिए मैंने एक वीडियो अपलोड किया था तकरीबन 15-20 दिन पहले, ये ये वाला वीडियो, ओके। और इसी के ऊपर उन्होंने कमेंट किया है। देखिए, सबसे पहले मैं सुनील जी को बोलना चाहता हूं कि भैया देखिए, ये जो मैंने वीडियो अपलोड किया था, ये कोई मैं एक पार्टिकुलर प्लेस के लिए अपलोड नहीं किया था। मैंने ये भी मेंशन नहीं किया था कि ये वीडियो सिर्फ गांव के लिए है या फिर ये वीडियो सिर्फ शहरी क्षेत्र के लिए है, ऐसा बिल्कुल मैं नहीं बोला उस वीडियो में। अगर आपने ये पूछा है कि आप बताएं कि गाँव देहात में कैसे लगाना है, किस प्रकार से बिजली को बेचना है और कितना इनकम होने वाला है, तो इसके ऊपर मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ, खासकर सुनील जी, ओके। तो यहाँ पर जो है सबसे पहले मैं इनका कमेंट में पढ़ के बताना चाहता हूं। जैसा कि इन्होंने लिखा है, भाई साहब रूरल एरिया में कौन सा आईटी सेक्टर कंपनी और मैन्युफैक्चरिंग कंपनी या कोई प्राइवेट सेक्टर होता है कि गवर्नमेंट को ना दे तो प्राइवेट को दे, मतलब ऐसा लिखे हैं। फिर उन्होंने पूछा है, कुछ रूरल एरिया के लिए भी आइडिया बताओ, आपका कृपा होगा। <laughs> देखिए, सबसे पहले मैं आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं। जो भी आपके मन में प्रश्न रहता है आप लोग डालते हैं, मुझे बुरा बिल्कुल भी नहीं लगता है, मुझे अच्छा लगता है। आप लोग कमेंट करते हैं ना, बहुत अच्छा लगता है मुझे, क्योंकि देखिए हर एक इंसान को कुछ ना कुछ डाउट रहता है। भले मैं कितना भी अच्छा वीडियो बनाऊं, उसमें से कुछ ना कुछ आप लोगों को डाउट रहता ही है। तो अच्छी बात है, अगर कहीं भी डाउट है तो आप हमें कमेंट कीजिए, मैं उसके ऊपर वीडियो बना करके प्रॉब्लम का सोल्यूशन देने का हंड्रेड परसेंट मैं प्रयास करूँगा। ओके, क्लियर। तो चलिए, मैं आज का जो हमारा वीडियो है इसी के ऊपर है। मैं आज बताने वाला हूं इस वीडियो में कि यदि आप गांव में 100 किलोवाट का Solar System लगाते हैं तो आप पर मंथ कितना इनकम कर सकते हैं। ओके, तो सबसे पहले मैं इसको डिलीट कर दे रहा हूं और मैं आता हूं अपने पॉइंट्स पे। तो जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं, हम यहां पर बात करने वाले हैं 100 किलोवाट Solar System के बारे में। ओके, सबसे पहले देखिए, जब भी आप मार्केट में निकलते हैं, यदि मान लीजिए आपका घर जो है कोई कोई एक गांव में है और हर एक ऐसा गांव है जहां पर छोटा मार्केट होता है, मतलब जिसको हम लोग बोलते हैं चौक बोलते हैं, और आप लोग भी कुछ कुछ बोलते होंगे, तो जनरली भाषा में समझिए तो छोटा मार्केट बोलिए या फिर उसको चौक बोलिए। तो आप ऐसा पहले एनालाइज करना है, मार्केट का आपको सर्वे करना है, जो भी आपका चौक है वहां पर आपको सर्वे करना है। सर्वे क्या करना है, जैसा कि सबसे पहला पॉइंट ये रहेगा कि जो आपके एरिया में, जो आपके गांव में चौक है, वहां पर कितना दुकानें हैं, कितना शॉप्स है, किस प्रकार के शॉप्स हैं।
जैसा कि आप वहाँ पर देखेंगे तो आपको किराना शॉप भी मिल जाएगा, उसके बाद वहाँ पर देखिए साइबर कैब भी मिल जाएगा, वहाँ पर देखिएगा तो कोई लोहे का दुकान भी मिल जाएगा, या फिर देखिएगा तो मतलब मतलब डिफरेंट टाइप्स का जो आपको शॉप्स वहाँ पर देखने को मिलेगा, कपड़ा का दुकान मिल जाएगा। मतलब जनरली जो हम लोग डेली बेसिस के लिए हम लोग जो यूज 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 करते हैं सामान, उसका हर एक चीज़ का लगभग जो है शॉप अवेलेबल होगा चौक पर। ओके, तो वो आपके ऊपर है, आप थोड़ा देखिएगा तो मालूम चल जाएगा क्या क्या अवेलेबल है वहाँ पर। तो सबसे पहले आप सर्वे कीजिए कि उस चौक पे कितना शॉप्स है। उसके बाद आप ये सर्वे कीजिए कि हर एक दुकान का डेली बिजली कितना कंज्यूमशन हो रहा है। मतलब एक दुकान का पहले दो चार पांच दुकान का आप सर्वे कर लीजिए, उसका एवरेज निकाल लीजिए, आपको मालूम चल जाएगा। किसी का मान लीजिए 10 यूनिट होगा, किसी का 20 यूनिट होगा, किसी का 50 यूनिट भी हो सकता है। मैं सिर्फ दिन के लिए बात कर रहा हूँ, रात के लिए बात नहीं कर रहा हूँ। ओके, सिर्फ सुबह सात बजे से लेकर के शाम को पाँच बजे छः बजे तक के लिए मैं बात कर रहा हूँ। ओके, तो कोई दुकान ऐसा होगा जिसमें दस यूनिट होगा ये कंज्यूमशन होगा, कोई दुकानें ऐसी होगी जहाँ पर बीस यूनिट होगा, और कोई दुकानें ऐसी भी होगी जहाँ पर जो है कम से कम पचास यूनिट का कंज्यूमशन देखने को मिलेगा। तो ये सबका जो है एवरेज निकाल लीजिए आप, चार पाँच दस दुकान में जाइए, सबका जो है एक आइडिया लीजिए और आइडिया लेने के बाद उसका मतलब उसका जो है आप एवरेज निकाल लीजिए। ओके, एवरेज निकालने के बाद आपको डिसाइड करना है कि पर मंथ का जो है या फिर पर डे का जो है कितना यहाँ पर कंज्यूमशन हो रहा है, कितना बिजली खपत हो रही है, उसी के हिसाब से आपको प्लांट लगाना है। अगर आप सर्वे नहीं करेंगे तो आपको मालूम ही नहीं चलेगा कि हमें कितना किलोवाट का Solar System लगाना है, सोलर प्लांट लगाना है। सबसे पहले आपको सर्वे करना है किस किस चीज़ का, कितना दुकानें हैं, किस प्रकार का दुकानें हैं, उसके बाद डेली कितना कंज्यूमशन हो रहा है, ये दो चीज़ पे आपको वहां पर वर्कआउट करना पड़ेगा। ये वर्कआउट करने के बाद आपको ये चीज़ समझ में आएगा कि हमें इस एरिया के लिए मुझे इतना किलोवाट का सोलर Solar System सफिशिएंट होगा। ओके, तो सब कुछ आपने सर्वे कर लिया। जैसा कि मैं आप लोगों को बताता हूं, आपने सर्वे किया और आपने देखा कि जो चौक है वहां पर पचास दुकानें हैं, डिफरेंट टाइप्स के दुकानें हैं, और आपने ये भी एनालाइज किया कि डेली कंज्यूमशन जो है average consumption, daily average consumption मतलब सुबह सात बजे से लेकर के शाम को पाँच बजे तक, ओके, लगभग जो है हर एक दुकान का दस यूनिट्स कंज्यूमशन हो रहा है। ओके, क्योंकि देखिए वो कमर्शियल है, वहाँ पे एक बल्ब तो चलेगा नहीं, वहाँ पे पंखा भी चलेगा, कोई एसी भी चलाएगा और कोई जो है लाइट भी ज़्यादा चलाएगा, पचास लाइट भी चलाएगा, जिसका शोरूम होगा तो कम से कम पचास लाइट भी चला सकता है, एसी भी चलाएगा, उसका सिस्टम भी होगा। तो लगभग जो है एवरेज निकालिएगा तो हर एक दुकान का जो है कंज्यूमशन लगभग दस यूनिट का होने वाला है। ओके, अब उसके हिसाब से अगर हम लोग यहां पर देखेंगे तो डेली कंज्यूमशन निकल करके आएगा। तो डेली आप यहां पर देख सकते हैं कि 500 यूनिट्स का जो है डेली कंज्यूमशन निकल करके आया उस पार्टिकुलर एरिया के लिए। ओके, अब यहां तक तो समझ गए होंगे और आपने ये भी समझ लिया कि यहां इस चौक का जो है डेली कंज्यूमशन 500 यूनिट्स है। तो अब आपको डिसाइड करना है कि कितना किलोवाट का Solar System लगाना है। ओके, अब आते हैं Solar System के पॉइंट पे।
तो यहाँ पर जो है, यहाँ पर जो है आपको डिसाइड करना है कि हमारा जो कंज्यूम सॉरी हमारा जो जनरेशन है वो सोलर पैनल के ऊपर डिपेंड करता है कि जितना अच्छा कंपनी का, जितना अच्छा ब्रांड का सोलर पैनल लीजिएगा उसका उतना जनरेशन होने वाला है। तो मैं यहाँ पर कंसिडर कर रहा हूँ टॉपकॉन सोलर पैनल, जो लेटेस्ट वर्जन अभी मार्केट में लॉन्च हुआ है, क्योंकि इसका एफिशिएंसी ज़्यादा है, जिसकी वजह से इसका जो है करंट प्रोडक्शन क्षमता ज़्यादा है। ओके, अब आपको देखिए यहाँ पर कोई भी सब्सिडी नहीं मिलेगा। सब्सिडी तो भूल जाइए, क्योंकि आप कॉमर्शियल के लिए काम कर रहे हैं, प्राइवेट, प्योर प्राइवेट सेक्टर के लिए आप काम कर रहे हैं, सब्सिडी आपको नहीं दिया जाएगा। ओके, दूसरा चीज़, आप जो ये मतलब बिजनेस कर रहे हैं ये जो है प्योर प्राइवेट सेक्टर में आएगा। आपको एक छोटी कंपनी बनानी पड़ेगी, जीएसटी नंबर आपको लेना पड़ेगा। ओके, ताकि आप बिल क्लेम अच्छे से कर सकते हैं, आपको लेन देन में कोई परेशानी नहीं होगा। और आपको जो है कंपनी के नाम से करंट बैंक अकाउंट ओपन करना पड़ेगा, जो जो छोटा मोटा फॉर्मेलिटी होता है वो आपको करना ही पड़ेगा। ओके, अब यहां पर देखिए सोलर पैनल का सिलेक्शन यहां पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको कौन सा लेना है, तो टॉपकॉन सोलर पैनल आपको लेना है, चाहे आप 570 ये 75 75 वाट्स का लीजिए या फिर 715 वाट्स का लीजिए, मतलब 715 वाट्स का लीजिए, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि जितना ज़्यादा वाट्स का लीजिएगा उतना एरिया कम रिक्वायरमेंट होगा, छोटा लीजिएगा तो ज़्यादा एरिया रिक्वायरमेंट होगा, तो ये उसके ऊपर डिपेंड करता है। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो है आपको 100 किलोवाट का Solar System लगाने के लिए तकरीबन पूरे प्लांट का जो कॉस्ट है वो होने वाला है इकतीस हज़ार, इकतीस लाख पचास हज़ार रुपया। मतलब ऑन एन एवरेज अगर देखा जाए तो लगभग बत्तीस लाख रुपया पड़ता है, लेकिन जो कैलकुलेशन के हिसाब से जो अमाउंट आया है वो मैं यहाँ पर कैलकुलेशन मैं कंसिडर कर रहा हूँ इकतीस लाख पचास हज़ार रुपया। यहाँ पर हमने ये चीज़ समझा कि अगर हम 100 किलोवाट का Solar System लगाएंगे तो इकतीस लाख पचास हज़ार रुपया का कॉस्ट आने वाला है। अब यहाँ पर देखिए, इतना पैसा आपके पास होना चाहिए यदि आप बिजनेस करना चाहते हैं, क्योंकि देखिए solar farming business में आपको वन टाइम इन्वेस्टमेंट है, लेकिन ह्यूज अमाउंट में इन्वेस्टमेंट है, लेकिन इसका रिटर्न भी आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो इतना पैसा जो आपके पास होना चाहिए, यदि आपके पास नहीं है, थोड़ा बहुत अगर मान लीजिए अगर पंद्रह बीस लाख भी है तो थोड़ा बहुत कम पड़ेगा तो बैंक से आप लोन भी ले सकते हैं, उसके लिए प्रॉब्लम नहीं है। ओके, अब यहाँ पर हम लोग बात कर लेते हैं करंट जनरेशन के बारे में, क्योंकि करंट जनरेशन के ऊपर डिपेंड करता है प्रॉफिट और लॉस, क्योंकि यही चीज़ हमारा मेन है। जैसा कि हमने यहाँ पर देखा कि डेली कंज्यूमशन था 500 यूनिट्स, ओके, ये चीज़ मैंने आपको बताया। अब यहाँ पर हमें देखना पड़ेगा कि यदि हम 100 किलोवाट का Solar System लगाते हैं तो उससे जो है दिन भर में कितना करंट का जनरेशन होगा। देखिए टॉपकॉन सोलर का एफिशिएंसी जो है तकरीबन 22% है ऑन एन एवरेज, 21.99 या 98% लगभग ऐसा दिखा रहा है। तो ऑन एन एवरेज पकड़िएगा तो लगभग जो है 22% इसका एफिशिएंसी है, जिसकी वजह से इसका करंट प्रोडक्शन क्षमता जो है मिनिमम 5 यूनिट से लेकर के 7 यूनिट्स तक है। वो डिपेंड करता है टेम्परेचर के ऊपर, जितना ज़्यादा गर्मी पड़ेगी उतना ज़्यादा करंट बनाएगा।
कभी पाँच यूनिट भी बनाएगा, कभी छः यूनिट बनाएगा, कभी सात यूनिट बनाएगा, वो डिपेंड करता है क्लाइमेट के ऊपर। ओके, अब यहाँ पर हम लोग बात करते हैं कि यहाँ पर डेली कितना करंट का जनरेशन होने वाला है 100 किलोवाट के Solar System से। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पर डे जो है यहाँ पर मैं एवरेज कंसीडर किया हूँ सिक्स यूनिट पर किलोवाट के हिसाब से। ओके, अगर इसको हम लोग देखेंगे पूरे एक हंड्रेड किलोवाट के Solar System से कितना जनरेशन होगा, तो लगभग जो है 600 यूनिट्स का जनरेशन आपको होने वाला है। अगर इसी को अगर एक किलोवाट में देखिएगा तो अप्रोक्सीमेट जो है मैं एवरेज मान करके चलता हूँ six units per kilowatt. Okay, clear, क्योंकि कभी पाँच यूनिट होगा, कभी छः यूनिट होगा, कभी सात यूनिट भी हो सकता है। तो यहाँ पर जो है तीनों का मैं एवरेज निकाल लिया सिक्स यूनिट पर किलोवाट। ओके, तो हंड्रेड किलोवाट का देखेंगे यहाँ पर तो लगभग जो है सिक्स हंड्रेड यूनिट्स निकल करके आया पर डे का जनरेशन। ओके, अब यहाँ पर सोचेंगे कि भाई हमारा कंज्यूमशन 500 यूनिट्स है, जनरेशन हो रहा है 600 यूनिट्स, तो 100 यूनिट क्या कहाँ पे जाएगा? देखिए, ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं सोचना है। जितना कंज्यूमशन है उससे जो आपको 100-150 यूनिट्स आपको बढ़ा करके आपको प्लांट लगाना पड़ेगा, ज़्यादा वाला लेना पड़ेगा, क्योंकि जहां से अगर आप वायर का कनेक्शन दीजिएगा तो वहां पर कमीशनिंग कीजिएगा, बहुत ज़्यादा वायर भी रहेगा। तो मा, मा, ऐसा सोचिए कि आपका करंट जो है पैनल से आया इन्वर्टर में, वहां पर भी करंट का लॉस होगा, इन्वर्टर से गया मान लीजिए ट्रांसफार्मर में, तो वहाँ भी करंट का लॉस होगा। छोटा सा आप ग्रिड बनाएंगे सप्लाई करने के लिए तो वहाँ पर भी करंट का लॉस होगा। तो करंट का लॉसेस आपको देखने को मिलेगा। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आपका प्लांट अगर 600 यूनिट्स प्रोड्यूस कर रहा है तो आपको 600 यूनिट जहाँ तक शॉप तक भेज रहे हैं वहाँ तक पहुँचेगा, वहाँ तक नहीं पहुँचेगा, करंट का लॉसेस होगा बीच में। इसलिए कभी भी आपको जो है हंड्रेड यूनिट, डेढ़ सौ यूनिट जो आपको बढ़ा करके ही प्लांट लगाना पड़ेगा उसके हिसाब से। तो यहाँ पर आपने देखा कि हमारा कंज्यूमशन था 500 यूनिट्स, ओके, लेकिन 100 किलोवाट के Solar System से 600 यूनिट्स का जनरेशन हो रहा है। तो 100 किलोवाट का Solar System यदि हम लगाते हैं तो ये प्लांट उस पूरे एरिया को रन करने के लिए सफिशियंट होगा दिन भर, मतलब चला सकता है, आरा-, आराम से चला सकता है। ओके, उसके बाद अगर इसी चीज़ को हम लोग देखेंगे मंथली जनरेशन कितना होगा, तो मंथली जो है लगभग 18,000 यूनिट्स जनरेशन देखने को मिलेगा। ओके, यहाँ तक तो आप लोग समझ गए होंगे, यहाँ तक डाउट नहीं होना चाहिए। अब हम बात करते हैं आपको किस रेट में बेच, बेचना है। देखिए, अगर आपके घर में बिजली बिल आता होगा तो उसमें आप थोड़ा गौर करके देखिएगा, हम लोग जो गवर्नमेंट से बिजली खरीदते हैं, गवर्नमेंट बेचती है हम लोग को लगभग छः रुपया, सात रुपया, आठ रुपया में। वो डिपेंड करता है एरिया के ऊपर, कहीं पे छः रुपया है, कहीं पे साढ़े छः रुपया है, कहीं पे सात रुपया है और कहीं कहीं पे आठ रुपया है। ये तो रेसिडेंशियल के लिए मैं बात कर रहा हूँ। अगर कॉमर्शियल के लिए देखिएगा तो दस रुपया है, ग्यारह रुपया है, बारह रुपया है। तो आपको इतना ज़्यादा रेट रखना ही नहीं है, क्योंकि मान लीजिए ज़्यादा रेट रखेंगे तो आपका बिजली कोई परचेस नहीं करेगा। आपको कम रेट रखना है।
कितना रखना है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैं यहाँ पर कंसीडर किया हूँ फाइव रुपीज पर यूनिट। इतना कम क्यों? क्योंकि मान लीजिए गवर्नमेंट अगर छः रुपया में बेचती होगी, गवर्नमेंट अगर सात रुपया में बेचती होगी, गवर्नमेंट अगर आठ रुपया में बेचती होगी, तो उससे आपको कम प्राइस रखना पड़ेगा, तभी आपका बिजली कोई परचेस करेगा। अगर गवर्नमेंट के रेट के बराबर रखिएगा तो आपका बिजली कोई परचेस नहीं करेगा। इसलिए आपको ध्यान रखना है कि गवर्नमेंट जिस रेट में बेचती है उससे एक डेढ़ रुपया या फिर दो रुपया आप कम रखिए, तभी आपका बिजली कोई परचेस करने वाले हैं। ओके, तो ये थोड़ा आपको वहां पर समझना पड़ेगा। ओके, तो यहां पर जो करंट का मैं रेट कंसीडर कर रहा हूं वो कंसीडर कर रहा हूं फाइव रुपीज पर यूनिट, मतलब इसी के रेट में आपको बेचना है। ओके, अगर मान लीजिए अगर गवर्नमेंट छः रुपया में बेच रही है तो आप साढ़े चार रुपया में बेचिए, आप पाँच रुपया में बेचिए, वो डिपेंड करता है कस्टमर को आप कैसे कन्विंस करते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि जो, जो गवर्नमेंट का रेट है उससे डेढ़ रुपया दो रुपया कम आपको रखना है। ओके, अब यहाँ पर हम लोग समझ लेते हैं प्रॉफिट के बारे में। तो यहाँ पर हमने देखा कि डेली जो हमारा कंज्यूमशन था वो था 600 यूनिट्स। ओके, क्योंकि देखिए नया नया प्लांट है तो 600 यूनिट का जनरेशन होगा, इजीली हो जाएगा, प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो जनरेशन कब कम कम होगा, जब चार साल पाँच साल दस साल पंद्रह साल थोड़ा क्रॉस करेगा तब जाके जनरेशन आपको कम होने वाला है। तो यहाँ पर हमने देखा था तो हमने देखा था डेली जनरेशन था 600 यूनिट्स। ओके, तो यहाँ पर मैं यही मान करके चलता हूँ, अगर आप लोगों को कहीं 500 होगा, कहीं पे 550 होगा, कहीं पे 700 होगा, तो वो अपने हिसाब से देख लीजिएगा, लेकिन मैं कैलकुलेशन मैं सही लेकर के चल रहा हूँ ताकि हमें आगे प्रॉब्लम ना हो। ओके, अब मान लीजिए आपका 500 हो रहा है या फिर मान लीजिए कि साढ़े पाँच सौ हो रहा है, कहीं पे 600 हो रहा है, कभी 700 हो रहा है, तो उसके हिसाब से आप इजीली निकाल सकते हैं, ज़्यादा कुछ इसमें इशू है नहीं। ओके, तो यहाँ पर अगर हम 600 ही कंसिडर करके चलेंगे तो डेली इनकम जो है आपको तकरीबन थ्री थाउजेंड रुपीज़ का होने वाला है। मतलब एक दिन का इनकम जो है थ्री थाउजेंड रुपीज़ है डेली रिवेन्यू। ओके, अगर हम मंथली रिवेन्यू देखेंगे तो लगभग नाइन्टी थाउजेंड रुपीज़ का मंथली रिवेन्यू हमें जनरेट होने वाला है हंड्रेड किलोवाट के Solar System से। ओके, अब यहाँ पर देखिए इतना हमें रिवेन्यू तो आया, लेकिन इसमें जो है थोड़ा बहुत मेंटेनेंस कॉस्ट रहेगा। अब आपको यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान देना है, प्लांट मेंटेनेंस के लिए आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि ज़्यादा उसमें मैन पावर इन्वॉल्व ना करें, हो सके तो आप खुद प्लांट को मेंटेनेंस कीजिए, क्योंकि जितना अगर मैन पावर लगाइएगा तो उसको उतना पैसा देना पड़ेगा, उतना आपको कम प्रॉफिट होगा। इसीलिए आप कोशिश कीजिए, यदि आप फ्री हैं, यदि आप जॉब नहीं करते हैं और 100% इसी के ऊपर डिपेंड होकर के बिजनेस करना चाहते हैं, तो आपको प्लांट देखरेख खुद करना पड़ेगा, इतना आपको कोशिश करना पड़ेगा। ओके, जितना आप उसमें इन्वॉल्व रहिएगा उतना आपको प्लांट मेंटेनेंस कॉस्ट कम आएगा। ओके, तो यहाँ पर जो मैं कंसिडर कर रहा हूँ प्लांट मेंटेनेंस कॉस्ट बस बीस हजार रुपया कंसिडर कर रहा हूँ। किसके लिए?
आपको जो है दो लेबर रखना है। गांव देहात में इजीली जो है आपको नौ हज़ार दस हज़ार रुपया पर मंथ के हिसाब से आपको लेबर मिल जाएगा, इजीली मिल जाएगा। ज़्यादा कुछ हेवी काम तो है नहीं, कभी-कभी जंगल निकलेगा तो घास काटेगा, नहीं तो मॉड्यूल साफ करेगा, बस यही दो काम करवाना है उससे। उसके लिए जो है बीस हज़ार रुपया मान करके चलिए दो लेबर के लिए, बस ज़्यादा आपको नहीं रखना है। ज़्यादा जो है आपको ही इन्वॉल्व होना है प्लांट में, तभी ज़्यादा जो है आप पैसा अर्न कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं कंसिडर किया हूँ twenty thousand rupees per month maintenance cost, okay, module साफ करने के लिए और जंगल कटाई करने के लिए, ओके। उसके बाद हम देखेंगे नेट प्रॉफिट। तो हमने देखा था कि हमारा जो मंथली रेवेन्यू था वो था नाइन्टी थाउजेंड रुपीज। उसके बाद हमने देखा कि बीस हज़ार रुपया जो है हमारा प्लांट मेंटेनेंस कॉस्ट में जा रहा है। अगर हम मंथली रेवेन्यू में से प्लांट मेंटेनेंस कॉस्ट को माइनस कर देंगे तो हमारा नेट प्रॉफिट निकल करके आएगा। कितना निकल करके आया आप देख सकते हैं, नेट प्रॉफिट सत्तर हज़ार रुपया। ये जो है पूरे एक महीना का आपका नेट प्रॉफिट है। अगर मान लीजिए कभी-कभी वायर जल गया, कभी-कभी वायर कट गया, कुछ ऐसा फॉल्ट आया, तो वहाँ पर जो है आपको इलेक्ट्रिशियन को बुलाना पड़ेगा। तो इलेक्ट्रिशियन को थोड़ा बहुत पैसा दीजिएगा, मान लीजिए महीना में अगर एक बार दो बार बुलाना पड़ रहा है तो मान लीजिए कि पाँच हज़ार दस हज़ार रुपये मान लीजिए कि आप देते हैं बिजली वाले को ठीक करने के लिए, तो फिर भी जो है दस हज़ार माइनस करने के बाद भी साठ हज़ार रुपया पर मंथ आपको प्रॉफिट देखने को मिलेगा। इतना हो गया। अगर इसी चीज़ को अगर हम मान लीजिए कि ईयरली में देखेंगे, भाई एक साल में कितना प्रॉफिट होगा, मैं यहाँ पर मान लेता हूँ monthly sixty thousand rupees, okay clear. उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसको बारह से हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे तो पूरे एक साल का निकल करके आ जाएगा। तो आप यहां पर देख सकते हैं ईयरली नेट रिवेन्यू निकल करके आएगा सात लाख बीस हजार रुपया, ये पूरे एक साल का है, क्लियर। तो इतना जो आपको नेट प्रॉफिट होने वाला है, लेकिन आपको भैया हंड्रेड परसेंट आपको ध्यान देने पर देना पड़ेगा। जो भी प्लांट के ऑनर है हंड्रेड परसेंट उसमें इन्वॉल्व होना पड़ेगा। जितना इन्वॉल्वमेंट आपका होगा उतना ज़्यादा आपको प्रॉफिट देखने को मिलेगा, ओके। अब यहाँ पर सोचेंगे कि भाई जो पैसा मैंने लगाया साढ़े इकतीस लाख रुपया, ये कितना दिन में रिकवर हो जाएगा, ओके। तो प्लांट रिकवरी हमें भी जानना जरूरी है, क्योंकि हमको मालूम ही चलना चाहिए ना कि भाई जो पैसा मैं लगा रहा हूँ और इस रेट से हम बेच रहा हूँ, पर डे हमको इतना प्रॉफिट हो रहा है, मंथली इतना हो रहा है, ईयरली इतना हो रहा है, तो ये पैसा कितना दिन में रिकवर हो जाएगा। तो अगर आप देखेंगे तो लगभग पचास महीना में जो पैसा आपने लगाया है वो पूरा पैसा रिकवर हो जाएगा। पचास महीने का मतलब कितना, फिफ्टी डिवाइडेड बाई ट्वेल्व कर दीजिए, कितना साल में निकल जाएगा, मतलब ये चार साल में पूरा पैसा आपका रिकवर हो जाएगा। जो भी आपने इन्वेस्ट किया है वो पूरा पैसा फोर इयर्स में रिकवर हो जाएगा। रिमेनिंग का बच गया आपको कितना, 26 ईयर, क्योंकि टॉपकॉन सोलर पैनल का जो वारंटी है वो 30 इयर्स का वारंटी होता है टॉपकॉन सोलर पैनल का। अब 30 इयर्स में से आप four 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 years minus कर दीजिए, 26 इयर्स, 26 ईयर का आपका जितना भी पीरियड बचा है वो पूरा प्रॉफिट ही प्रॉफिट होने वाला है। तो कितना होने वाला है वो भी मैं निकाल के बताता हूँ। ये हमारा सालाना था और इसको जो है आप मल्टीप्लाई कर दीजिए कितना से, 26 से, तो आप यहां पर देख सकते हैं one crore eighty seven lakhs twenty thousand rupees जो है आपको 26 साल में आपको प्रॉफिट होगा। मतलब आपने लगाया कितना, आपने लगाया साढ़े इकतीस लाख रुपया आपने लगाया और आपको जो है 26 ईयर में कितना प्रॉफिट देखने को मिला, एक करोड़ सतासी लाख बीस हजार रुपया 100 किलोवाट के Solar System से। बस आपको क्या करना है कि जो मैंने आपको आइडिया दिया, जो चीज़ मैंने आपको बताया, उस ढंग से आपको फॉलो करना है। कस्टमर बनाइए, जितना ज़्यादा हो, ज़्यादा हो सके उतना कस्टमर बनाइए। भले आपको स्टार्टिंग में कम रेट देना पड़े, दीजिए भाई, क्या दिक्कत है, साढ़े चार रुपया में दे दीजिए, पाँच रुपया में दे दीजिए, बस आपको कस्टमर बनाना है। एक बार कस्टमर अगर आप परचेस करना शुरू कर दिया तो धीरे धीरे कस्टमर आपका खुद बढ़ता बढ़ता चला जाएगा, क्योंकि गवर्नमेंट का जो बिजली है वो day by day, day by day rate उसका बढ़ता जा रहा है और आपका रेट जो है वो, वो भी मतलब बढ़ाने की जरूरत ही नहीं है। बस एक रेट फिक्स कर दीजिए कि चलो ठीक है एग्रीमेंट मैं कर लेता हूँ। आप एग्रीमेंट कर लीजिए फाइव रुपीज़ पर यूनिट के हिसाब से एग्रीमेंट करके दे दीजिए उसको, सोचना ही नहीं है। बोल दिए भैया कोई नहीं, इसमें रेट मैं नहीं बढ़ाऊंगा, कुछ भी नहीं बढ़ाने वाला हूँ, इसी रेट में बेचने वाला हूँ बिजली। अरे भाई सब लेगा यार, क्यों नहीं लेगा, पैसा बचेगा, दो रुपया बचेगा तो सब लेगा। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग समझ गए होंगे। यदि किसी व्यूअर्स को डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। बहुत सारे लोग तो ये पूछेंगे सर आप बैंक लोन के बारे में नहीं बताए, तो बैंक लोन का ऑलरेडी मैंने बहुत सारा वीडियो बना दिया है, ऑलरेडी यूट्यूब पे अपलोडेड है मेरा वीडियो, मेरे चैनल पर जा करके आप देख सकते हैं, वहाँ पर बहुत ज़्यादा वीडियो अपलोडेड है, आपको आइडिया वहाँ से मिल जाएगा। अगर नहीं अगर आप देख पा रहे हैं तो हमें कमेंट कीजिएगा, वो लिंक मैं आपको फॉरवर्ड कर दूंगा। ओके क्लियर। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग समझ गए होंगे। यदि कुछ डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।